जय हिंद सभी साथियों को quick IQ study में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको कंप्यूटर से संबंधित जितने भी इम्पोर्टेंट question बनते हैं आज हम इस वीडियो में करेंगे। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इससे बहुत कुछ सीखने को मिले। देखिए, कंप्यूटर से question बहुत सारे इंपॉर्टेंट question बनेंगे क्योंकि कंप्यूटर एक ऐसा कोर्स है जो कि दो से तीन question हर एक एग्जाम्स में कहीं ना कहीं देखने को मिलता है। तो चलिए question स्टार्ट करते हैं। उससे पहले कुछ इन्फॉर्मेशन आपको हम बता देते हैं कि अगर आप हमारे सोशल मीडिया के द्वारा जुड़ना चाहते हैं, जैसे कि फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, टेलीग्राम हो गया, तो आप जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे लास्ट में उसका लिंक दिया गया है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम पर मिलेगा और एग्ज़ाम से रिलेटेड जितने भी इन्फॉर्मेशन आते हैं सब हम फेसबुक पे और इंस्टा पे अपलोड करते हैं, तो आप लोग उससे भी जुड़ जाइएगा। चलिए question स्टार्ट करते हैं। पहला question है, कंप्यूटर किस प्रकार की एक मशीन है? देखिए, यहाँ हम आपको वन लाइनर question करवाएंगे और उसका राइट आंसर आपको हम डायरेक्ट देंगे। यहाँ ऑप्शन नहीं देंगे क्योंकि जब हम आपको ऑप्शन देंगे तो अब हम टेस्ट कराएंगे। जब हम टेस्ट कराएंगे उस समय चार ऑप्शन दिया जाएगा, आप वहाँ देखिएगा कि कितना स्कोर हम कर पा रहे हैं। तो चलिए यहाँ आप कुछ सीखते हैं। कंप्यूटर किस प्रकार की एक मशीन है? तो कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक्स मशीन है, इसको याद रखिएगा, कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। नेक्स्ट question क्या है? तो नेक्स्ट question है, आधुनिक कंप्यूटर के पिता कौन है? आधुनिक कंप्यूटर के पिता कौन है? तो चार्ल्स बैबेज। चार्ल्स बैबेज ने ही कंप्यूटर का निर्माण किया था या कंप्यूटर का पिता कहा जाता है। नेक्स्ट question है कि अबेकस नामक यंत्र का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? चीनियों ने। चाइना से ये जो है अबेकस नामक यंत्र का आविष्कार हुआ था, चाइना के द्वारा हुआ था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा चीनियों के द्वारा या चीनियों ने। नेक्स्ट question है, कैलकुलेटर का आविष्कारक सोलह सौ बयालीस में किसने किया था? देखिए यहाँ दो question बनते हैं। पहला question बनेगा कि कैलकुलेटर का आविष्कार कब हुआ था, तो इसका राइट आंसर होगा सोलह सौ बयालीस। लेकिन अगर पूछ दिया जाए कि कैलकुलेटर का आविष्कार किसने किया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पास्कल ने। चलिए नेक्स्ट question देख लेते हैं। नेक्स्ट question है कि प्रथम इलेक्ट्रॉनिक्स कंप्यूटर का आविष्कार उन्नीस सौ छियालीस में किसने किया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जेपी एक्टर ने। इसका राइट आंसर होगा जेपी एक्टर ने। नेक्स्ट question है कि प्रथम इलेक्ट्रॉनिक्स कंप्यूटर कौन था? तो प्रथम जो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है E N I A C. इसका राइट आंसर क्या होगा? E N I A C. इसका फुल फॉर्म हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। नेक्स्ट question है कि I B N P C का आविष्कार उन्नीस सौ इक्यासी में किसने किया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? विलियम सी लायथ ने।
नेक्स्ट question देख लेते हैं। नेक्स्ट question है कि एनालिटिकल इंजन का आविष्कार कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा 1833 ईस्वी में। देखिए साथियों, अगर आपको लगता है कि इस चैनल के द्वारा आपको बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है जो कि आपको एग्ज़ाम से रिलेटेड है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो आपको समय टू समय आपको मिलती रहे। चलिए नेक्स्ट question देख लेते हैं। कंप्यूटर अपने परिमाणों को भविष्य हेतु किसमें सुरक्षित रखता है? तो इसका राइट आंसर होगा मेमोरी में। देखिए इसको आप ऐसे समझिए कि कंप्यूटर अगर कोई काम करता है तो भविष्य के लिए यानी कि उसको डेटा स्टोर के लिए एक किसमें सुरक्षित रखता है, तो मेमोरी में रखता है। नेक्स्ट question है कि कंप्यूटर में मेमोरी स्थित कहाँ रहता है? अगर देखिए इसमें पूछ दिया जाए कि कंप्यूटर में जो मेमोरी रहता है, जो डेटा को कलेक्ट करता है, वो कहाँ स्थित रहता है, तो सीपीयू में। नेक्स्ट question है कि सीपीयू का पूर्ण रूप क्या होता है? तो सीपीयू का पूर्ण रूप जिसे हम फुल फॉर्म भी कहते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। देखिए ऐसा question बहुत बार पूछे जाते हैं, इसलिए ये सब इम्पोर्टेंट question को आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट question है कि मेमोरी कितने प्रकार का होता है? तो मेमोरी जो है सो दो प्रकार का होता है। इसका राइट आंसर क्या होगा? मेमोरी दो प्रकार का होता है। देखिए अगर आप चाहें तो इसका नोट्स भी बना सकते हैं, क्योंकि जितने भी हम question आपको कंप्यूटर से संबंधित कराएंगे सारे इंपॉर्टेंट्स होंगे और एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। जैसे कि आपका Delhi Police का एग्जाम होता है, Delhi Police हेड कांस्टेबल का, तो उसमें भी आपको 10 नंबर का question पूछा जाता है कंप्यूटर से रिलेटेड। तो आप लोग वो समय यानी कि जितने भी कंप्यूटर से संबंधित जो भी एग्जाम्स हैं उनमें ये सब question देखने को आपको मिलेंगे, इसलिए आपको अच्छे से इसको पढ़ना है। नेक्स्ट question है कि प्राइमरी मेमोरी कितने प्रकार का होता है? तो प्राइमरी मेमोरी दो प्रकार का होगा। देखिए इसका जो पिछले question में था कि मेमोरी कितने प्रकार का होता है, तो मेमोरी दो प्रकार का होगा, एक प्राइमरी मेमोरी होगा, एक सेकेंडरी मेमोरी होगा। इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए तो यहाँ तो आप समझ गए कि प्राइमरी मेमोरी कितने प्रकार का होता है, तो प्राइमरी मेमोरी दो प्रकार का होगा। नेक्स्ट question है कि कंप्यूटर स्क्रीन पर छोटी टिमटिमाती रेखा क्या कहलाती है? देखिए जब कंप्यूटर स्क्रीन पर जो छोटी टिमटिमाती रेखा जो है उसे कर्सर कहते हैं। जब आप माउस को अप डाउन या फिर लेफ्ट राइट करते हैं तो एक छोटी सी टिमटिमाती रेखा आपको नजर आती होगी तीर की तरह, तो उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम कर्सर बोलते हैं। नेक्स्ट question है कि सेकेंडरी मेमोरी कितने प्रकार का होता है? तो सेकेंडरी मेमोरी जो है सो चार प्रकार का होगा। ठीक है, नेक्स्ट question चलिए देख लेते हैं। 16 में है कि रैम का विस्तृत रूप क्या है? रैम का विस्तृत रूप क्या है? तो रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसका भी राइट आंसर होगा random access memory. Next question है कि रोम का विस्तृत रूप क्या है? देखिए विस्तृत रूप अगर कोई हिंदी में नहीं समझ पा रहे हैं तो इसको आप फुल फॉर्म समझिए, ठीक है, क्योंकि फुल फॉर्म को ही हिंदी में विस्तृत रूप कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा?
तो इसका देखिए रोम है तो रोम का क्या होगा, रीड ओनली मेमोरी। इसका राइट आंसर होगा read only memory. Next question है कीबोर्ड में बटन की संख्या कितनी होती है? तो कीबोर्ड में बटन की संख्या कितनी होगी? तो 101 होगी। इसका राइट आंसर होगा 101। नेक्स्ट question है कि कीबोर्ड का दूसरा नाम क्या है? अगर पूछ दिया जाए कि एक तो कीबोर्ड हुआ, कीबोर्ड का दूसरा नाम क्या है, तो कुंजी का पटल। इसका राइट आंसर होगा कुंजी का पटल। नेक्स्ट question है कंप्यूटर बंद करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? इसका राइट आंसर क्या होगा, शटडाउन। इसको ध्यान में रखिएगा कि जब कंप्यूटर बंद करते हैं तो उस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, शटडाउन करते हैं। चलिए, तो आज तक क्या इतना ही question था, ट्वेंटी question का हम सेट आपको करवा रहे हैं। कल फिर आपको हम ट्वेंटी question देंगे कंप्यूटर से ही संबंधित, तो आप लोग हमारे चैनल के द्वारा जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दें, अगर इसमें कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, और दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उनको भी इससे फ़ायदा मिल सके। तो जय हिंद साथियों, फिर हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।